अगर आप भी इस समय कोई नई smart tv लेने की प्लानिंग कर रहे हैं लेकिन मार्केट में जो टीवीज अवेलेबल हैं वो आपको पसंद नहीं आ रहे, उनमें कुछ अच्छा आपको नहीं लग रहा है, तो आप सभी के लिए एक अच्छी खबर है। जी हाँ, जैसे कि मैंने आप सभी को मेरी पिछली वीडियो में कहा था कि धीरे धीरे अब यहाँ पर हम 2021 के एंड में पहुंच रहे हैं और यही वो समय है जहां पर most of the budget smart TV brands अपने नए टीवीज को मार्केट में लॉन्च करते हैं। तो अगर आपका बजट लिमिटेड है और आप एक बजट ब्रांड की smart tv लेना चाहते हो then आपको थोड़ा सा वेट करना चाहिए। बाकी अगर आप प्रीमियम ब्रांड की टीवी लेना चाहते हो लाइक सैमसंग, सोनी या फिर एलजी, then आप डायरेक्टली बाय कर सकते हैं। लिंक्स मैं आपको उनकी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जितने भी 2021 के best tv's हैं इन तीनों ही ब्रांड की तरफ से, उनके लिंक और इनकी लिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, because इन तीनों ही ब्रांड्स ने अपने सभी टीवीज़ को लॉन्च कर दिया है और जो नए वेरिएंट्स है वो डायरेक्टली नेक्स्ट ईयर लॉन्च होंगे। बाकी अगर आप बजट ब्रांड की टीवी लेना चाहते हो तो जैसे कि हमने देखा कि Vu की तरफ से ऑफिशियल कंफर्मेशन आई थी कि जो नए टीवीज़ हैं Vu के इस साल के वो September या फिर हो सकता है August में ही लॉन्च हो जाए। इसके अलावा हो सकता है Hisense भी अपने नए 4K TVs को जल्द ही आने वाले एक या दो महीने में इंडियन मार्केट में लॉन्च करे। और अब यहाँ पर जैसे कि आपने टाइटल, जो टाइटल देखकर आप वीडियो पर आए हैं, तो अब यहाँ पर Mi की तरफ से ऑफिशियल कंफर्मेशन आ चुकी है कि भाई हम भी इस साल अपनी नई टीवी को लॉन्च करने वाले हैं। और यहाँ पर बेसिकली Mi ने अपने सोशल हैंडल्स पर दो वीडियोस पोस्ट करी हैं जो कि क्लियरली इंडिकेट करती हैं कि नई टीवीज लॉन्च होने जा रही हैं। वेल, launch date की बात करी जाए तो यहाँ पर ऐसा कुछ मेंशन नहीं किया गया है, लेकिन 26 August को मी का एक लॉन्च इवेंट है जहाँ पर मी लैपटॉप और मी बैंड 6 लॉन्च होने वाला है। तो हो सकता है उनके साथ मी के जो नए टीवीज़ हैं वो भी उसी दिन लॉन्च किए जाए, लेकिन इसको लेकर फिलहाल कोई कंफर्मेशन अभी नहीं है। बाकी बात करी जाए कि क्या 4K TVs launch होंगे, फुल एच डी TVs launch होंगे या फिर 32 इंच वाले टीवीज़ लॉन्च होंगे, तो जहां तक मुझे लग रहा है, जो मेरा एनालिसिस है उसके बेसिस पर मैं बोल सकता हूं कि जो अपकमिंग TVs होगी वो एक complete 4K smart TV range होने वाली है और यहाँ पर आपको 43 इंच स्क्रीन साइज के साथ भी 4K variant देखने मिलेगा। जैसे कि हमने देखा रेडमी सीरीज में 43 इंच वाला नहीं था, तो यहाँ पर वो दिया जाएगा। और लास्ट टाइम MI ने अपने Mi TV 4X को लॉन्च किया था और उसके बाद ये जो है उसका जो है अपग्रेडेड वर्जन होने वाला है। अब कौन सी टीवी होगी, उसका इमेज क्या है, स्पेसिफिकेशन क्या है, ये अभी तक कुछ भी सामने निकल कर नहीं आई है और ना ही कोई लीक वगैरह निकल कर आया है। तो यहाँ पर अगर आप इस टीवी में इंटरेस्टेड हो, नए TVs में इंटरेस्टेड हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी के साथ आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पर आपको सारे जो अपडेट्स हैं जैसे जैसे मुझे पता चलते जाएंगे सबसे पहले वहाँ पर मैं आपको अपडेट कर दूंगा। बाकी वीडियोज़ वगैरह तो मैं बनाकर आपको अपडेट करता ही रहता हूँ। वेल, बात करते हैं मेरे ओपिनियन की, और सबसे बड़ा जो सवाल यहाँ पर आने वाला है, सबसे ज़्यादा सवाल जो आने वाला है वो ये होगा कि क्या हमें मी के नए TVs को लेकर वेट करना चाहिए या फिर नहीं, या फिर हमें बाकी अदर TVs के लिए वेट करना चाहिए या फिर नहीं। देखिए, मेरे हिसाब से अगर आपने अभी तक टीवी बाय नहीं करी है और आप थोड़ा दिन और वेट कर सकते हो, थोड़े दिन का मतलब है मिनिमम समझ लीजिए एक महीने तक आप वेट कर सकते हो, देन आपको डेफिनेटली वेट करना चाहिए। मैं अगर आपके जगह पे होता तो मैं फिलहाल अपना जो प्रोसेस है टीवी खरीदने का वो रोक देता, बिकॉज बहुत सारे नए ब्रांड्स जो है वो लाइन में लगे हुए हैं अपने नए टीवीज़ को लॉन्च करने में। तो डेफिनेटली 2020 के जो टीवीज़ हैं उनसे अच्छे ही टीवीज़ आपको बाकी सारे ब्रांड की तरफ से देखने मिलने वाले हैं। अब जहाँ तक बात है रेडमी की, सॉरी रेडमी नहीं एम आई की, दोनों एक ही है। तो देखिए इससे पहले जो एम आई की 4K TV series market में अवेलेबल है वो है Mi TV 4X, जो कि मेरे हिसाब से एक डिसेंट टीवी है, ना ही बहुत ज़्यादा अच्छी है ना ही बहुत ज़्यादा बेकार है, एक डिसेंट टीवी निकल कर आती है। लेकिन जितने भी मी Tv's को मैंने अब तक यूज़ करा है मुझे हर टीवी में एक कमी लगी है, मोस्ट ऑफ द टीवी में कमी लगी है, वो है पिक्चर क्वालिटी की। ब्राइटनेस कम होती है और कहीं कहीं ऐसा लगता है कि टीवी में कलर्स और जो ब्राइटनेस है वो थोड़ी अच्छी होती तो और भी मज़ा आता। तो ये कमी जो है मुझे मी के मोस्ट ऑफ द TVs में देखने मिलती है। और एम आई और इसके अलावा और बहुत से ऐसे ब्रांड्स हैं जो कि एक ट्रेंड फॉलो कर रहे हैं, वो है स्पेसिफिकेशंस नहीं बताने का। ये जो ब्रांड्स है मैं किसी ब्रांड को जो है पॉइंट आउट नहीं कर रहा हूँ, ऑलमोस्ट सभी ब्रांड्स यही कर रहे हैं मार्केट में, स्पेशली इंडियन मार्केट में ऐसा किया जा रहा है। तो ये जो ब्रांड्स है बेसिकली जब टीवीज़ वगैरह लॉन्च करते हैं, इवन इनके वेबसाइट पर अगर आप चेक कर लीजिए, अमेजॉन फ्लिपकार्ट कहीं पर चेक कर लीजिए, जब ये टीवीज़ लॉन्च करते हैं, कोई नई टीवी आती है तो टीवी के टीवी में कौन सा डिस्प्ले मिलता है, ये सेम जो ये प्रॉब्लम है ना, ये जो चाइनीज़ बजट ब्रांड्स हैं इनके साथ में ज़्यादा है। ये पहली बात तो आपको बताता ही नहीं है कि टीवी में आपको पैनल कौन सा मिल रहा है, तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। इसके अलावा टीवी में ब्राइटनेस कितनी है, कॉन्ट्रास्ट रेशो कितना है, ये कोई भी ब्रांड नहीं बताता। इसके अलावा ये सारे ब्रांड सिर्फ कुछ की फीचर्स और कुछ हाईलाइटिंग टर्म्स पर ही फोकस करते हैं, जिससे इंडियन ऑडियंस जो है वो अट्रैक्ट होती है। लाइक डॉल्बी विजन मिल रहा है इसमें, डॉल्बी एटमॉस मिल रहा है, एंड्रॉइड 10 मिल रहा है। मेरे हिसाब से देखिए, अगर आप मेरी ऑडियंस हो और मुझे फॉलो करते हो तो मैं आपको हमेशा से यही सजेस्ट करता हूँ, आप एक टीवी बाय कर रहे हो और एक टीवी के लिए उसकी डिस्प्ले एंड सेकंड नंबर पर है उसकी ऑडियो। टीवी में ये दो चीज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं, यही की स्पेसिफिकेशन होते हैं। अगर टीवी में डिस्प्ले अच्छी नहीं है, टीवी की ब्राइटनेस अच्छी नहीं है, टीवी में ऑडियो अच्छा नहीं है, तो फिर चाहे आप टीवी में डॉल्बी विजन दो, डॉल्बी एटमॉस दो या फिर एंड्रॉयड 100 दे दो और 100 गूगल एलेक्सा या फिर बिक्सबी का सपोर्ट दे दो, कोई भी मतलब नहीं होता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और आप सभी भी जब टीवी बाय करते हैं तो आपको भी बाकी सारे जो ब्रांड्स टर्म्स यूज़ करते हैं उनके पीछे नहीं जाना है, आपको पहले चेक करना है कि टीवी में एटलीस्ट ब्राइटनेस कितनी मिल रही है, पैनल कौन सा मिल रहा है, कॉन्ट्रास्ट रेशियो कितना है, उसके अलावा ऑडियो क्वालिटी कैसी है, ऑडियो आउटपुट कैसी है। बिकॉज आप टीवी बाय कर रहे हैं टीवी देखने के लिए और जो बाकी सारे एक्स्ट्रा फीचर्स मिलते हैं वो आप बहुत ही कम यूज़ करेंगे। मोस्ट ऑफ द टाइम जो है आप टीवी के साथ में कंटेंट देखने में बिताने वाले हैं, तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो मैं भी इस बार यहाँ पर आशा करता हूँ कि जो एम आई के नए TVs हैं वो यहाँ पर अच्छे डिस्प्ले के साथ आएँ और इस बार एटलीस्ट ब्रांड हमें ये बताए कि भाई उनके TVs में कौन सा पैनल दिया जा रहा है, और ऐसा ना हो कि कोई यूज़र ले रहा है उसे आईपीएस मिल रहा है, कोई यूज़र ले रहा है उसे वीए पैनल मिल रहा है, तो ये इस बार नहीं होना चाहिए। और एटलीस्ट यहाँ पर ब्राइटनेस वगैरह इंप्रूव हमें देखने मिलनी चाहिए एम आई के नए TVs में। बाकी जो अपडेट्स वगैरह हैं जैसे जैसे आते रहेंगे मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। एंड अगर आप कोई नई टीवी लेना चाहते हो या फिर कोई नया इलेक्ट्रॉनिक अप्लाइंसेस लेना चाहते हो, आप इस चैनल को फॉलो कर सकते हो। इस चैनल पर आपको सभी स्मार्ट टीवीज़ और अदर इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट से रिलेटेड डिटेल वीडियोस मिल जाती हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई क्वेश्चन है, आप मुझसे बात करना चाहते हो तो कमेंट में आप कमेंट कर सकते हो। इसी के साथ आप मुझे Instagram पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो, वहाँ पर भी हम डिटेल में चैट कर सकते हैं और जो भी आपकी प्रॉब्लम है उसे मिलकर सॉल्व कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा, ये अपडेट पसंद आया होगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, बाय बाय, सायोनारा।